क्या आप जानते हैं कि शॉर्टिंग मेथड का यूज़ पेमेंट वाउचर में कैसे होता है? सपोज़ कीजिए आपके बॉस ने किसी पार्टी को एडवांस में टेन थाउज़ेंड पेमेंट किया एंड उसी टाइम उन्होंने आपको बताया कि हमने एबीसी पार्टी को टेन थाउज़ेंड का पेमेंट किया है, इसकी आप एंट्री कर लो। बट आफ्टर सम डेज़ क्या होता है, वो आपसे कहते हैं कि जो हमने टेन थाउज़ेंड का पेमेंट किया था उस दिन पार्टी को, उस पार्टी का क्या नाम है, मुझे फिर से उनको रिमेनिंग पेमेंट करना है। अब देखिए, आप अकाउंट्स का काम करते हैं तो आपको याद तो नहीं होगा कि आपने किस पार्टी के अंडर में टेन थाउज़ेंड की एंट्री की थी या फिर अमाउंट कुछ भी हो सकता है। तो आप पार्टी का नाम तो याद नहीं रख सकते क्योंकि काफ़ी सारी पार्टीज़ होती हैं। तो एक शॉर्टिंग मेथड मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। उस शॉर्ट मेथड का यूज़ करके आप पार्टी का जो नेम है अमाउंट वाइज सर्च कर लेंगे। एंड अमाउंट वाइज जब सर्च करेंगे एंट्री आपको सामने दिखेगी तो आपको रिकॉल हो जाएगा कि हाँ आपने इस पार्टी का एंट्री किया था। एंड आप within some minute within some second आप अपने बॉस को बता सकते हैं कि आपने इस पार्टी को टेन थाउज़ेंड का पेमेंट किया था, अब जो रिमेनिंग पेमेंट है वो आप कर दीजिए। तो इस मेथड को हम यूज़ करेंगे। शॉर्टिंग मेथड का यूज़ मैं आपको बताने वाली हूँ पेमेंट वाउचर में आपको कैसे करना है। नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है तो प्लीज़ मुझे अप्रिशिएट कीजिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. किसी भी टाइप की कोई भी क्वारी है, कोई भी कंफ्यूजन है, आप जाके गूगल में, यूट्यूब में सर्च कीजिए एंड में आप सर्च कर लीजिए बाय Suman Education hub, आपको मेरी वीडियोस मिल जाएँगी सबसे टॉप पे एंड आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी एंड आप किसी भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए मैं बताती हूँ कि कैसे आपको शॉर्टिंग मेथड का यूज़ करना है पेमेंट वाउचर में। यहाँ मैंने tally prime को ओपन कर लिया है। अब सपोज कीजिए आपको बहुत जल्दी एंट्री सर्च करनी है तो कैसे आप सर्च करेंगे। गेटवे ऑफ टैली से आपको प्रेस करना है डी एस एस। यहाँ पे टाइप ऑफ वाउचर आपको शो होगा। पेमेंट का करना है तो यहाँ पे आपको पेमेंट पे आना है, यहाँ आप एंटर प्रेस कर दीजिए। अब आपको ये भी नहीं पता है कि किस मंथ में आपने एंट्री की है तो क्या करना है आपको, यहाँ पे आप देख सकते हैं मंथ वाइज एंट्रीज आपको शो हो रही है, नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी में, फरवरी में। आपको यहाँ पे एंटर प्रेस करना है, यहीं से ऑल्ट एफ टू आप प्रेस करेंगे एंड आपको यहाँ पे जो डेट है वो चेंज कर लेना है। तो डेट आप यहाँ पे चेंज कर लीजिए।
इस टाइप से आप डेट चेंज करेंगे तो पूरे मंथ की यहाँ देखिए अप्रैल, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, सारे मंथ की एंट्री आपको एक स्क्रीन पे शो होगी। अब यहाँ पे तो कम एंट्री है, इसलिए आपको यहाँ पे इतनी एंट्री शो हो रही है। आपके बुक्स में काफ़ी सारी एंट्रीज होंगी तो वो ड्रॉप डाउन में नीचे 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 आपको सारी एंट्रीज शो होंगी। अब उसमें से सर्च करना, फाइंड आउट करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा किसी एक पर्टिकुलर फिगर को। यहीं से आपको क्या करना है, इसी स्क्रीन से यहाँ F12 आप प्रेस करेंगे एंड यहाँ देखिए कॉन्फ़िगरेशन का जो विंडो है वो ओपन हो चुका है। यहाँ आप देखेंगे शॉर्टिंग मेथड, तो शॉर्टिंग मेथड में आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो आपको यहाँ पे शॉर्टिंग मेथड्स जो है अल्फ़ाबेटिकल भी शो होते हैं, तो हमें अल्फ़ाबेटिकल नहीं करना है। अगर आपको अमाउंट वाइज करना है तो आपको यहाँ पे अमाउंट का शो होता है, करेंसी वाइज करना है तो करेंसी वाइज भी कर सकते हैं। तो हमें यहाँ फिगर को लेके चलना है, तो फिगर को लेके अगर हम चलते हैं तो आप यहाँ से अमाउंट डिक्रीजिंग करेंगे तो सारी अमाउंट डिक्रीजिंग ऑर्डर में शो होगा एंड अमाउंट इंक्रीजिंग करेंगे तो अमाउंट जैसे कि वन टू थ्री ऐसे इंक्रीज होते हुए शो होगा। डिक्रीजिंग करेंगे तो वो बैक चलता है, जैसे कि टेन नाइन एट इस टाइप से चलेगा। तो आपकी मर्जी है, आप दोनों वे से कर सकते हैं। अब सपोज कीजिए मैं इंक्रीजिंग वे से करती हूँ, अमाउंट इंक्रीजिंग, तो आप यहाँ देखेंगे जो डेट है वो ऊपर नीचे हो गया है, अमाउंट को इसने शॉर्ट कर दिया है। जैसे कि जो सबसे छोटी अमाउंट है उसके बाद उससे बड़ी, उससे बड़ी, उससे बड़ी, इस टाइप से इंक्रीजिंग अमाउंट आपको शो होगी। जैसे कि hundred rupees, one one five two, one six five zero, two thousand, two thousand five hundred, five thousand, इस टाइप से आपको अमाउंट इंक्रीज होते हुए शो होगा। तो यहाँ पे जो tally prime में शॉर्ट कर दिया है, यहाँ पे किया है इंक्रीजिंग वाइज। अब इसमें आप फटाक से देख सकते हैं कि टेन थाउजेंड की एंट्री आपको देखनी है तो आपको यहाँ पे दो एंट्रीज शो हो रही है, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड की आपने एंट्री की है तो आप यहाँ पे बता देंगे अपने बॉस को कि ये पार्टी है Suman Education hub को आपने टेन थाउजेंड किया था एडवांस, अब जो रिमेनिंग पेमेंट है आप Suman Education hub को कर दीजिए। तो इस टाइप से within some minute, within some second आप अपने बॉस को बता सकते हैं। एंड शॉर्टिंग मेथड का जो यूज़ करना है आपको इस टाइप से करना है tally prime में। तो I hope ये जो मैंने शॉर्टिंग मेथड पेमेंट वाउचर पे यूज़ करके बताया है ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। हेल्पफुल रहा है तो एक काम कर दीजिएगा, छोटा सा चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.
नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज एक कमेंट्स के बारे में डिस्कस करूँगी। निशा सिंह जी का मैंने कमेंट्स रिसीव किया था। सबसे पहले मैं उन्हें thanks देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था कि जो ट्रेन के टिकट होते हैं उनकी एंट्री कैसे पास करनी है tally prime में, ये उनकी क्वारी थी। तो निशा जी, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि जो ट्रेन का टिकट होता है, चाहे वो आपके बॉस जाते हों, आपके एम्प्लॉय जाते हो तो उसकी बुकिंग आपको कैसे करनी है tally prime में, ये सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। कैसे लेजर क्रिएट करना है, कैसे बिल्स की एंट्री करनी है, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है तो आप सभी से एक छोटी सी उम्मीद मेरी ऑलवेज रहती है। आप सभी लोग मुझे अप्रिशिएट कीजिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ पे सारे अकाउंटिंग से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे, टैक्सेशन से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे। आपकी कोई भी क्वारी है आप सर्च कर सकते हैं गूगल में, यूट्यूब में जाके। आप अपनी क्वारी को टाइप कीजिए एंड एंड में आपको Suman Education hub करना है। इससे क्या होगा, जो मेरी वीडियोस है सबसे टॉप पे आपको मिलेगी एंड वहाँ से आपका सॉल्यूशन भी आपको इजी लैंग्वेज में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि जो ट्रेन का टिकट होता है उसकी एंट्री आपको कैसे करनी है tally prime में।
tally prime को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पे इस अकाउंटिंग से रिलेटेड जो हमें लेजर्स की रिक्वायरमेंट होगी उन लेजर्स को सबसे पहले हम क्रिएट कर लेंगे। तो गेटवे ऑफ टैली से क्रिएट का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद हम लेजर पे क्लिक करेंगे एंड जो आप इनवाइस रिसीव करेंगे इंडियन रेलवे से, आपको सबसे पहले उसका जो लेजर है वो क्रिएट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे जो इंडियन रेलवे है जो भी है आप उसका जो नेम है पूरा क्रिएट कर लीजिए। अंडर आपको रखना है सन्ड्री क्रिएटर्स, क्योंकि आपके लिए सन्ड्री क्रिएटर्स होगा, आप इनसे परचेज कर रहे हैं। Maintain balances bill by bill yes कर लीजिए। यहाँ पे एड्रेस फिल कर लीजिए एंड कौन सा स्टेट है वो करना है आपको। एंड इसका जो जीएसटी नंबर आप जो इनवाइस रिसीव करेंगे इंडियन रेलवे का टिकट का, उस पर आपको जीएसटी नंबर भी मिल जाएगा, तो वो जीएसटी नंबर फिल करके इस लेजर को आप सेव कर लीजिए। उसके बाद जो आप सर्विस ले रहे हैं, आप जो सर्विस ले रहे हैं टिकट की, वो आप अपने बुक्स में दिखाएंगे टूर एंड ट्रेवल एक्सपेंसेस के अंडर में। तो यहाँ पे टूर एंड ट्रेवल एक्सपेंसेस करके आपको लेजर क्रिएट कर लेना है। इसी में आप उस सर्विस को परचेज करेंगे। तो टूर एंड ट्रेवल एक्सपेंसेस कर लीजिए। मेरे पास ऑलरेडी ये लेजर क्रिएटेड है, तो कैसे क्रिएट करना है वो मैं आपको यहाँ पे शो कर देती हूँ। तो हम जाएंगे ऑल्टर में एंड उसके बाद हम जाएंगे लेजर में। यहाँ से टूर एंड ट्रेवल एक्सपेंसेस का लेजर मैंने ओपन कर लिया है। कैसे क्रिएट करना है आप वो देख लीजिए। अंडर आपको रखना है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा क्योंकि जो आप टिकट लेने वाले हैं उसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल होके आता है। सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल में यस कर लीजिए। यहाँ पे जो भी इसका एसएससी कोड है टूर एंड ट्रेवल का, सर्विसेज का, इसका आपको डाल देना है। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में अगर आप लोकल से ले रहे हैं तो यहाँ पे परचेज टैक्सेबल कर लीजिए।
उसके बाद यहाँ पे five percent tax rate apply करते हुए, क्योंकि टिकट पे फाइव परसेंट टैक्स लगता है। टाइप ऑफ सप्लाई में आपको रखना है सर्विसेज, क्योंकि हम यहाँ पे सर्विस ले रहे हैं, इसलिए सर्विसेज लेते हुए इसको आपको सेव कर लेना है। तो हमने दो बेसिक लेजर को क्रिएट कर लिया है। अब चलिए मैं आपको शो करती हूँ कि कैसे आपको एंट्री करनी है। तो गेटवे ऑफ टैली से आप वी प्रेस कर लीजिए। इसकी एंट्री आप जर्नल वाउचर में भी कर सकते हैं एंड परचेस वाउचर में भी कर सकते हैं, जिसमें आप कंफर्टेबल हैं उसमें कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे आपको परचेस वाउचर के अंडर में करके शो करती हूँ। तो यहाँ पे हमने परचेस वाउचर कर लिया है। अब हम यहाँ पे कोई सर्विस परचेस कर रहे हैं तो आप यहाँ विंडो पे देख सकते हैं नेम ऑफ आइटम। इस मोड में हम गुड्स परचेस की एंट्री करते हैं, जहाँ पे कि हम कोई प्रोडक्ट परचेस करते हैं। यहाँ पे हम सर्विस ले रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ करना होगा चेंज मोड पे क्लिक एंड हमारा जो वाउचर का मोड है वो हमें चेंज करना है। यहाँ हम करेंगे अकाउंटिंग इनवाइसेस। इस मोड में हम सर्विस परचेस की एंट्री को करते हैं। एफ टू प्रेस कर लीजिए एंड यहाँ से आपको डेट चेंज कर लेना है, जो भी आपका टिकट का डेट है। उसके बाद यहाँ पे सप्लायर्स इनवाइस नंबर, तो जो भी आपकी टिकट पे इनवाइस नंबर होगा वो फिल कर लीजिए, जो डेट होगा। एंड यहाँ पे इंडियन रेलवे का आपने जो लेजर हमने भी जस्ट क्रिएट किया था वो मैं सेलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद हम यहाँ पे कौन सी सर्विस ले रहे हैं, हम यहाँ पे जैसे कि ट्रैवलिंग करने के पर्पज़ से ही हमने टिकट लिया है, तो टूर एंड ट्रेवल का जो हमने लेजर क्रिएट किया था वो हम सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ सपोज कीजिए आपने टिकट जो करवाया है उसमें चार लोगों का करवाया है, दो लोगों का करवाया है, तो जो भी टिकट का अमाउंट है बेसिक असेसेबल वैल्यू वो आपको यहाँ पे फिल करनी है। लेट सपोज टू थाउजेंड है तो टू थाउजेंड, अब इसके ऊपर हम जीएसटी अप्लाई करेंगे, तो यहाँ आप अप्लाई कर लीजिए C G S T and S G S T. इस टाइप से हमने टिकट की बुकिंग कर ली है जो आपको इंडियन रेलवे से इनवाइस मिलता है। तो आप डिटेल में अगर चाहें तो टूर एंड ट्रेवल एक्सपेंसेस के नीचे आप सपोज कीजिए अगर दो लोगों का टिकट है तो यहाँ पे आप नरेशन भी डाल सकते हैं। अगर आपको यहाँ नरेशन डालना है तो आपको लेजर के लिए लेजर डिस्क्रिप्शन वाले ऑप्शन को इनेबल करना होगा। तो यहाँ से एफ ट्वेल्व आप प्रेस कर लेंगे एंड यहाँ शो मोर कॉन्फ़िगरेशन में यस कर लीजिए। अब आप यहाँ देखेंगे आपको यहाँ पे provide additional description for ledger, इसको आपको यस करना है। ऑल्ट ए प्रेस कर दीजिए। अब यहाँ जब आप एंटर प्रेस करेंगे, अब देखिए अब आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन शो हो रहा है। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आप डाल सकते हैं कि टू टिकट्स हैं या फिर टू टिकट्स हैं, थ्री टिकट्स हैं, वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद फीमेल के लिए है, मेल के लिए, जितना आप डिस्क्रिप्शन डालना चाहते हैं उतना आप लेजर के अंदर डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो यहाँ अगर किसी एम्प्लॉय का नेम भी अगर आप डालना चाहते हैं वो भी डाल सकते हैं। आपके बॉस का नाम डालना चाहते हैं, जिस पर्सन का टिकट है वो अगर डालना चाहते हैं तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कितने अकाउंटिंग को डिटेल्ड में करना चाहते हैं। तो इसके नीचे सारी इन्फॉर्मेशन आप फिल कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमने टिकट की बुकिंग कर ली है। अगर आपको जीएसटी टैक्स एनालिसिस करना है तो यहीं से आप क्या करेंगे, रिलेटेड रिपोर्ट्स में जाइए, जीएसटी टैक्स एनालिसिस पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे एरो छोटा सा शो होगा, इस पर डिटेल पे आप क्लिक कर लीजिए। अब आपको शो हो रहा है, यहाँ देखिए टिकट का जो अमाउंट है टू थाउजेंड है, इसके ऊपर C G S T S G S T two point five percent apply हो गया है। तो इस टाइप से आप G S T tax analysis भी कर सकते हैं। इसको हमने कर लिया है सेव। अब सेव करने के बाद इस पर्टिकुलर पार्टी को हम पेमेंट करेंगे तो उसका लेजर अगर आपको देखना है तो हम गो टू में जाएंगे एंड उसके बाद हम लेजर इसका ओपन कर लेते हैं। लेजर रिपोर्ट्स में जाते हैं, लेजर वाउचर में जाएंगे एंड जो हमने इंडियन रेलवे का ओपन किया, किया था एंट्री, आप यहाँ देख सकते हैं एंट्री हमें शो हो रही है। अब इसका अगर आपने पेमेंट ऑनलाइन किया है, जिस भी वे से किया है, आप यहाँ पे उसकी एंट्री डाल दीजिए पेमेंट की, सो that इसका जो अकाउंट है, जो लेजर है वो क्लियर हो जाएगा। अब हम यहाँ पे पेमेंट कर रहे हैं तो पेमेंट की एंट्री हम डाल रहे हैं, तो पेमेंट डेट आप सेलेक्ट कर लीजिए। आप किस पार्टी को आप कर रहे हैं वो पार्टी आपको सेलेक्ट करना है। करेंट बैलेंस आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी वन हंड्रेड शो होगा। अगेंस्ट रेफरेंस में उसी इनवाइस को एडजस्ट कर लेना है आपको। एंड उसके बाद बैंक से कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं वो मोड आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। एंड हमने यहाँ पे एंट्री कर ली। अब मैं आपको इसका लेजर शो करती हूँ। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं इंडियन रेलवे का सबसे पहले हमने एक परचेस किया था, टिकट का जो एंट्री हमने किया था वो, उसके बाद हमने इसको हमने पेमेंट कर दिया। तो इसका लेजर आप देखेंगे twenty one hundred debit, twenty one hundred credit दोनों साइड में शो हो रहा है। तो इसका अकाउंट जो है वो नील हो चुका है, क्लियर हो चुका है। तो इस टाइप से आप जो टिकट की एंट्री है, जो रेलवे टिकट की एंट्री है वो tally prime में कर सकते हैं। चाहे आपके बॉस ट्रेवल कर रहे हों, आपके एम्प्लॉय, सीनियर कोई भी ट्रेवल कर रहा हो, आप उसको अपने, आपके कंपनी के नाम से टिकट बना हुआ है तो उसकी एंट्री आप इस टाइप से करेंगे tally prime में, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा। वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ सारी अकाउंटिंग से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच करके ईजिली अकाउंटिंग का वर्क कर सकते हैं tally prime में। I hope ये जो वीडियो मैंने आप लोगों के साथ आज शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.